हेलो दोस्तों, welcome to my channel GK for exam. आज हम बात करेंगे heat and temperature के ऊपर क्वेश्चंस के बारे में, जो रेलवे जो सेकंड Stage का EXAM होने वाला है कल से, उसके लिए इंपॉर्टेंट है। तो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। The temperature 40 degree Celsius is equivalent on thermo Fahrenheit thermometer. तो इसको बताना है इसमें किस पे इक्वल टू होगा। ये 40 डिग्री सेल्सियस का फ़ारेनहाइट थर्मोमीटर पे का जो Temperature है वो क्या होगा, इसमें बताना है अपने को। तो C upon five equal to F minus thirty two upon nine ये होता है रिलेशन। अपने को फोर्टी डिग्री सेल्सियस दिया है तो forty upon five equal to F minus thirty two upon nine, nine होगा नीचे, है ना। अब फाइव एट फोर्टी को डिवाइड करेंगे फाइव से तो एट आएगा, एट इंटू नाइन कर देंगे, नाइन इधर जाएगा और F minus thirty two equal to क्या होगा, एफ माइनस थर्टी टू। अब एट नाइन जो सेवेंटी टू और सेवेंटी टू में जब माइनस थर्टी टू इधर से आएगा प्लस में जाएगा तो seventy two plus thirty two equal to one hundred four degree Fahrenheit. तो इसका आंसर होगा डी वाला। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, calculate the mechanical energy which is equivalent to one thousand calories of heat energy. तो एक बात याद रखना, work done upon heat equal to होता है जे, जे होता है joules mechanical equivalent of heat, ये कांस्टेंट यहाँ पे है, उस इसकी वैल्यू होती है फोर पॉइंट वन एट। तो इस ये यही वैल्यू रखेंगे अपन सोल्व करने के लिए। अपने को क्या मैकेनिकल एनर्जी मीन्स वर्क निकालना है एक प्रकार से, तो डब्ल्यू इक्वल टू क्या हो जाएगा, J into Q, J into Q. J की वैल्यू कितनी है मैंने अभी बताई four point one eight into Q की वैल्यू कितनी है वन थाउजेंड कैलोरी में दिया है ना। तो अपने को क्या जे की वैल्यू है, क्यू की, क्यू की वैल्यू है, तो कितना आंसर हो जाएगा इसको इंटू करने पे four one eight zero joule, answer हो जाएगा सी वाला। उसके बाद अपन नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, a body of mass two K G falls from a height of ten metre, calculate the amount of heat produce. G equal to दिया है अपने को, तो work upon heat equal to J joules, जो अभी बताया ना joules mechanical equivalent of heat, ये कांस्टेंट। तो अपन को यहाँ पे वर्क निकालना है, अपने को निकालना है कि अपने को अमाउंट ऑफ heat प्रोड्यूस निकालना है, क्यों निकालना है, लेकिन अपन वर्क कैसे निकालेंगे, वर्क निकालेंगे तभी तो क्यू की वैल्यू निकलेगी। तो क्यू इक्वल टू क्या हो जाएगा, डब्ल्यू अपॉन जे हो जाएगा। अपन वर्क निकाल लेंगे और अपन उसको जे से डिवाइड कर देंगे, जो J one point four point one eight value है उससे डिवाइड कर देंगे। Work equal to M G H, M कितना है टू है, जी कितना है टेन है, एच कितना है टेन है, तो टू हंड्रेड हो जाएगा। अब अपन टू हंड्रेड आ गई वैल्यू, अपने को क्या क्यू निकालना है, क्यू इक्वल टू जो अपने को वर्क आया और उसको जे से, जे की वैल्यू फोर पॉइंट वन एट, इससे डिवाइड करेंगे कितना आंसर आएगा forty seven point eight five calorie. तो आंसर हो जाएगा फर्स्ट वाला।
उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, in SI system the unit of specific heat is. SI system में यूनिट ऑफ स्पेसिफिक हीट क्या होती है? जूल पर केजी केल्विन ये होती है एसआई सिस्टम में। और सीजीएस में वाली ये सीजीएस में होती है कैलोरी पर ग्राम डिग्री सेल्सियस, ये होती है सीजीएस में। एसआई में ये होती है। इसके, इसका आंसर हो जाएगा फर्स्ट वाला। देखो जो डेल्टा क्यू होता है, जो हीट रिक्वायर, वो डायरेक्ट हीट रिक्वायर्ड जो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है मास ऑफ बॉडी। उसके बाद और डेल्टा क्यू किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है? राइज ऑफ Temperature टी के प्रोपोर्शनल। और इसको कॉम्बाइन करके लिखेंगे तो क्या जाएगा? Delta Q directly proportional M delta T. और एम ये डेल्टा इसको हटाएँगे डायरेक्टली प्रोपोर्शनल को तो क्या हो जाएगा? Delta Q equal to S M delta T. तो ये जो एस है वो कांस्टेंट है, इसको बोलते हैं स्पेसिफिक हीट। ये क्या है? स्पेसिफिक हीट है। ये जो बता रहा ना एस, ये क्या है? स्पेसिफिक हीट है। उसके बाद अपन एस को कैसे निकालेंगे? डेल्टा की कर देंगे, अपन में जो वैल्यू थी एम अपॉन इसको ले आएँगे। तो क्यू, क्यू की एसआई यूनिट क्या होती है? क्यू क्या हीट है, हीट की एसआई यूनिट जूल, मास की क्या हो जाएगी केजी, और डेल्टा टी की क्या हो जाएगी केल्विन। तो इसलिए इस तरीके से आंसर आया। ये फार्मूले का अपन जो भी निकाला उसका इस्तेमाल भी करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, जो अभी क्वेश्चन आएँगे न्यूमेरिकल। उसका नेक्स्ट है SI unit of heat capacity. तो हीट कैपेसिटी जैसे एच सी लिख दिया अपन ने शॉर्ट में, एच सी है heat capacity equal to mass into specific heat होता है ना। अपन ने एक फार्मूला भी देखा, Q equal to mass specific heat delta T. तो एम एस को क्या लिख सकते हैं अपन? Delta Q upon delta T ये लिख सकते हैं। और क्यू की यूनिट क्या होती है? जो हीट होती है उसकी एस आई वो होती है जूल, और Temperature की एस आई केल्विन। तो इसका आंसर हो जाएगा जूल पर केल्विन, जूल, जूल अपॉन केल्विन। तो एस आई यूनिट हो जाएगी फर्स्ट वाला, इसका आंसर होगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, in SI system unit of latent heat is. तो लेटेंट हीट क्या होती है? लेटेंट हीट होती है at constant temperature the amount of heat required to raise, the amount of heat required to change the state of unit mass of substance, वो होती है लेटेंट हीट। कांस्टेंट Temperature पर जो अमाउंट ऑफ हीट रिक्वायर्ड होती है to change the state of unit mass of substance is called latent heat. तो डेल क्यू अपन इसको मान लिया del Q equal to mass into latent heat, ये होता है लेटेंट हीट। अगर यहाँ से करेंगे निकालेंगे तो डेल्टा क्यू अपॉन एम हो जाएगा। तो डेल्टा क्यू अभी अपन ने देखा तो इसकी यूनिट होगी जूल और मास की क्या होती है केजी, तो इसका आंसर हो जाएगा जूल पर केजी, बी वाला इसका आंसर होगा जूल पर केजी।
उसके बाद अपन नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, how much how much heat is required to change zero degree Celsius ice of twenty gram to zero degree Celsius water given latent heat of is ice is eighty calorie per gram. तो अपन डेल क्यू निकालना अपने को, जैसे कि डेल क्यू क्या है, हीट जो अपने को जो निकालना है ना, तो M into latent heat, amount of heat required जो अपने को वो निकालना है, जो दिया ना how much amount heat is required to change, तो अपने को डेल क्यू निकालना है यहाँ से। तो एम कितना है, ट्वेंटी दिया, लेटेंट हीट कितना दिया है, वो दिया है एट्टी, तो क्या हो जाएगा यहाँ से, एट टू जा sixteen, one thousand six hundred calorie इसका आंसर हो जाएगा। डेल क्यू यहाँ से निकल गया अपना आंसर होगा बी वाला। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, how much heat is required to raise the temperature of ten gram water at twenty degree Celsius to fifty degree Celsius given specific heat of water one calorie per gram degree Celsius. तो del Q equal to M S delta T change in temperature. अब एम अपने को दिया है दस ग्राम और एस अपने को क्या दिया है, वन दिया है। Change in temperature means fifty minus twenty, fifty minus twenty कितना हो जाएगा, थर्टी, तो कितना जाएगा थ्री हंड्रेड कैलोरी, तो आंसर हो जाएगा बी वाला। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम, which of the following substance has maximum value of specific heat, तो इसका आंसर हो जाएगा बी वाला, वाटर। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, absolute zero temperature on a Celsius temperature scale will be, तो इसका आंसर हो जाएगा minus minus two seventy three point one six degree Celsius, D वाला इसका आंसर होगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं eleventh number, one calorie is equal to, तो किसके इक्वल टू होती है four point one eight six joule, A वाला इसका आंसर होगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, at what temperature are the reading of a centigrade and Fahrenheit thermometer the same, तो फोर्टी डिग्री पे होता है ये, जैसे कि अपने को रिलेशन पता है C upon five F minus equal to F minus thirty two upon nine. अब मान लो एफ की वैल्यू अपन ने माइनस फोर्टी रख दी, तो C by five equal to minus forty minus thirty two upon nine, तो C by five equal to क्या जाएगा, माइनस सेवेंटी टू जाएगा ऊपर, अपॉन में नाइन आ जाएगा, तो नाइन एट से सेवेंटी टू हो जाएगा और फाइव इधर इंटू होगा तो C equal to minus forty, C equal to minus forty आएगा। तो ये अपन ने वेरीफाई किया उसको, है ना। तो इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर होगा माइनस फोर्टी डिग्री पे। क्या पूछा, at what temperature are the reading of a centigrade and Fahrenheit thermometer the same, तो इसका आंसर होगा माइनस फोर्टी डिग्री। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is not the unit of heat, तो इसका आंसर हो जाएगा डिग्री सेल्सियस, ये नहीं है यूनिट, बाकी ये joule, calorie, British thermal unit ये है यूनिट ऑफ हीट। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, for thermal radiation Bright bodies are, तो ये क्या होती है, bad absorber and good reflector, तो आंसर हो जाएगा थर्ड वाला। उसके बाद लास्ट क्वेश्चन है, in which of the following process heat is transfer from the hotter part of the medium to its colder part without any actual motion of the particle of the medium. तो ये किसमें होता है, ये होता है कंडक्शन में। कंडक्शन मेटल्स और सॉलिड में इसके द्वारा ही, कंडक्शन के द्वारा ही हीट ट्रांसफ़र होता है, और जो लिक्विड गैस में कन्वेक्शन के द्वारा। तो दोस्तों इस वीडियो में इतने ही क्वेश्चन लिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। Thank you.